आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Okay guys, तो हम अपने आज के टॉपिक में पढ़ेंगे कि मोनोमियल्स क्या होते हैं, ठीक है। सो, इससे पहले हम अभी तक अपनी पिछले वीडियोस में पढ़ा था कि कॉन्स्टेंट्स, वेरिएबल्स, टर्म्स और algebraic expressions क्या होते हैं। सो, एक बार मैं उनको रिकॉल कर देता हूँ। हमारे कॉन्स्टेंट्स होते थे that have fixed numeric values, ठीक है। इसका मतलब यह है कि उनकी वैल्यूज हमेशा फिक्स रहती थी, जैसे कि हमारे नंबर्स हो गए 1 2 3 0, फ्रैक्शन नंबर्स हो गए, इंटीजर्स हो गए, कुछ भी, ठीक है। उसके बाद आते थे हमारे वेरिएबल्स। वेरिएबल्स वो होते थे जिनकी वेरियस न्यूमेरिक वैल्यूज होती थी। अब वेरियस न्यूमेरिक वैल्यूज का मतलब ये होता है कि जैसे कि हमारे वेरिएबल्स को हम डिनोट करते थे, बेसिकली हम अपने वेरिएबल्स को अल्फाबेट से डिनोट करते थे, जैसे कि एक्स वाई जेड। तो वेरियस न्यूमेरिक वैल्यूज का मतलब ये है कि इनकी वेरियस वैल्यूज होती हैं, इनकी वैल्यू फिक्स नहीं है, इनके अंदर हम अपने कोई भी वैल्यू पुट कर सकते हैं, जैसे कि इंटीजर्स, रैशनल नंबर्स, हम कुछ भी इसके अंदर पुट कर सकते हैं। उसके बाद आते थे हमारे algebraic expressions, ठीक है। सो हमारे algebraic expressions होते क्या थे? Algebraic expressions होते थे, हमारे कॉम्बिनेशन होता था कॉन्स्टेंट्स और वेरिएबल्स का, ठीक है, combination of constants and variables, और वो किससे कनेक्टेड होते थे? हमारे फंडामेंटल ऑपरेशन से, ठीक है, कनेक्टेड बाय our fundamental operation. कौन कौन से होते थे वो? एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। सो ये हमारे algebraic expressions होते थे। सो अब हमारा आज का टॉपिक है कि हमारे मोनोमियल्स क्या होते हैं। मोनोमियल्स की बेसिक डेफिनेशन है an algebraic expression containing only one term is called a monomial. अब यहाँ पे हमारी एक यूज हुआ टर्म, टर्म यूज हुई, तो हमारी टर्म क्या होती थी? टर्म भी हमने अपनी पिछली वीडियो में पढ़ा था। टर्म हमारी एक algebraic expression को, इसका मतलब टर्म का मतलब ये होता था कि जो भी हमारे algebraic expression हमें दे रखा है वो एडिशन और सब्ट्रैक्शन साइन से किन किन वेरियस पार्ट्स में डिवाइड है। मतलब हमारे वो वेरियस पार्ट्स होते थे, जैसे कि हमारे के एक्सप्रेशन है two x square plus three x minus three, तो हमारी टर्म्स वो होती थी, टर्म्स हमारे पार्ट्स होते थे जो कनेक्ट होके हमारे एक्सप्रेशन बनते थे। वो कनेक्ट किससे होते थे? एडिशन और सब्ट्रैक्शन साइन से। तो यहाँ पे हमने टू एक्स स्क्वायर और थ्री एक्स, जिसको किससे कनेक्ट किया? एक्स को, तो यहाँ पे इसके दो पार्ट्स आ गए, टू एक्स स्क्वायर और थ्री एक्स, ऐसे यहाँ थ्री, तो यहाँ पे हमारे टर्म्स आ गई two x square, three x और माइनस थ्री। सो ये हमारी टर्म्स होती थी। अब मोनोमियल्स मतलब उसके अंदर हमारी सिर्फ एक सिंगल टर्म है, मतलब हमारे पास जो हमारे पार्ट्स हैं वो सिर्फ एक सिंगल पार्ट होगा। सिंगल पार्ट एज इन हमारा कांस्टेंट भी हो सकता है, टू फाइव फ्रैक्शन भी हो सकता है, ठीक है। जरूरी नहीं है कि उसके साथ हमारा कोई एक वेरिएबल कनेक्ट हो, वेरिएबल भी हो सकता है थ्री वाई फाइव एक्स, सिर्फ एक्स स्क्वायर, सिर्फ वाई स्क्वायर, या फिर इनका combination three x square two y square. मतलब बेसिकली हमारा Monomial वो algebraic expression होता है जिसके अंदर हमारी टर्म एक ही हो। यहाँ पे एक टर्म है, ये एक फाइव भी हमारे का एक्सप्रेशन ही है, बट उसके अंदर टर्म एक है। थ्री एक्स स्क्वायर भी एक एक्सप्रेशन है, ये भी एक टर्म है, और ये किससे बनी है? हमारे कांस्टेंट पार्ट और हमारे वेरिएबल पार्ट से। और हमने इसको कनेक्ट किससे किया? मल्टीप्लिकेशन साइन से, थ्री इंटू एक्स स्क्वायर। तो ये हमारे कांस्टेंट और वेरिएबल पार्ट मिलके हमारी एक टर्म बनी। तो monomial means only one term. मतलब हमारा algebraic expression जिसके अंदर सिर्फ एक ही टर्म होगी वो हमारा Monomial होगा। वो हम अपने अगले वीडियो में पढ़ेंगे कि बायनोमियल क्या होता है।
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।